दोस्तों, अगर आपके पास axis bank का सेविंग अकाउंट है तो axis bank का मोबाइल एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके उसमें registration कैसे करना है, इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाले हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, आपके पास अगर एंड्रॉयड फ़ोन है तो प्ले स्टोर से और आईफोन है तो एप्पल स्टोर से आप axis mobile application install कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद कुछ परमिशन मांगेगा, आप अलाउ कर देंगे। उसके बाद इस तरह का इंस्ट्रक्शन आएगा, आप स्किप कर सकते हैं या नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन मिल जाता है, उसको क्लिक करेंगे। उसके बाद login to axis account है, उसको क्लिक करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर जो है आपके सिम से एक वेरिफिकेशन जो है मैसेज भेजा जाता है। याद रहे कि जो है सिम कार्ड आपका रजिस्टर जो मोबाइल नंबर है वो उसी मोबाइल में होना चाहिए जिसमें आप registration कर रहे हैं, ठीक है। तो ये हो गया। तो देखिए यहाँ पे प्रोसीड का ऑप्शन आता है, प्रोसीड कर देंगे तो यहाँ पे जो है एक एसएमएस भेजा जाता है। अगर आपको इस तरह का आया, अगर एसएमएस नहीं भेजा तो यहाँ पर ग्रीन वाला जो एरो है उसको क्लिक करके आप एसएमएस यहाँ से भेज सकते हैं। यहाँ पे मेन बैलेंस रहना चाहिए एसएमएस भेजने के लिए। तो एसएमएस जाने के बाद यहाँ पर जो है सारा प्रोसेस आपका कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आपको थोड़ा देर इंतज़ार करना है। उसके बाद अब यहाँ पर देखिए कंडीशन ये है कि अगर आप फर्स्ट टाइम registration कर रहे हैं तो यहीं पे आपको वेरिफिकेशन करना होगा, और अगर आपने पहले भी axis mobile application use किया है तो यहाँ पर क्या है, इस तरह का ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद login का ऑप्शन आएगा। login में आपको पुराना वाला एम पिन डालना होगा। तो एम पिन डाल के आप login जैसे करेंगे तो आपका जो है मोबाइल एप्लीकेशन login हो जाएगा। मगर यहाँ पे पूरा कंप्लीट प्रोसेस नहीं होता है, यहाँ पर फिर भी एक बार वेरिफिकेशन आपको करना होगा। तो वो वेरिफिकेशन कैसे करना है वो देखिए यहाँ पे मैं अभी आपको बता देता हूँ। देखिए जैसा कि देख पा रहे हैं मोबाइल एप्लीकेशन में login हो चुके हैं, मगर अभी मेरा वेरिफिकेशन नहीं हुआ। अगर आप कुछ भी यहाँ पे प्रोसेस करेंगे, कुछ भी देखेंगे तो यहाँ पे जो है वेरिफिकेशन मांगेगा, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तो यहाँ पे प्रोसीड का ऑप्शन आएगा, उसको क्लिक करिएगा। प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए तीन ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलेगा। ये प्रोसीड आ गया, यहाँ पे कुछ को क्लिक करेंगे तो प्रोसीड आ जाएगा। प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पर तीन ऑप्शन आएगा। पहला ऑप्शन ये आएगा कि आप ओटीपी के थ्रू कर सकते हैं, यानी कस्टमर आईडी वगैरह डाल के, डिटेल डाल के यहाँ पर ओटीपी आएगा उस पर करेंगे, या फिर इंटरनेट बैंकिंग का डिटेल्स डाल के, या फिर डेबिट कार्ड डिटेल्स डाल के। तो कस्टमर आईडी यहाँ पर डालते हैं, डेट ऑफ बर्थ चूज़ करते हैं, उसके बाद पैन नंबर यहाँ पर डालते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो है एक ओटीपी आपको ईमेल पर मिलेगा, मतलब रजिस्टर ईमेल पर, और रजिस्टर नंबर पर भी एक ओटीपी आएगा। दोनों ओटीपी फिल करने के बाद नीचे जो है प्रोसीड का ऑप्शन मिल जाता है। उस, उसके बाद आपका mobile banking एप्लीकेशन यहाँ पे चालू हो जाएगा सक्सेसफुल। जैसा कि आप देख पा रहे हैं फोर डिजिट का कोड आएगा आपको ईमेल पर भी और मोबाइल पर भी, दोनों डाल के यहाँ पे सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपका जो है वेरिफिकेशन सक्सेसफुल कंप्लीट हो जाएगा और आपका mobile banking चालू हो जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं।